बूर्णिंग गाइस तो अभी बच चुके हैं सुबह के साड़ी पॉंच के करीबन और मैं यहां पर उड़ चगा हूँ और आज हम चलेंगे मेरे खेक में जहां पर होगी मुंगों की फसल की गटाई तो अभी तो काफी लोगों के पास भी जाना है जिस डिसको लेखे जाना है तो चलिए थोड़ा त्यार हो जाता हूँ और फिर चलते हैं अभी देखो अभी सुरज भी नहीं हो गया है और मुगने माला है तो सुबह हो गई तो मुझे भी चलना चाहिए मैंने भी अपने बाइक इस्टार्ट कर लिए और यह मेरा गर और बाइक इस्टार्ट कर लिए तो अब मुझे भी चलना चाहिए क्योंकि लेट ना होजा है लेट होते ही तो फिर कोई मतलब नहीं है शे बच गए और मैं निकलता हूँ गर से कहत के लिए चलिए सुरू करते हैं अब हम पूछ चुके हैं अपने खेट में और अब देखेंगे सुबह हो चुके साड़े च्छ हो गए और हब मुंग की इकताय करेंगे तो आएए आप हमार साथ में चलिए होती है कि सुबह चुके निकल रहा है मोसम वाफी बढ़िया है और जो अपने यार दोस्ते जो सा आज काम करने वाले ते वह सब चले गए बस में बचाता और मेरे साथ में एक यह भाई भी बचेते जो आपको दिख रहे हैं इस पैड़ के पास में तो आपको में खेट का नजारा दिखाऊंगा मेरे क्या पसले क्या नहीं तो आप मने रहें मेर साथ तो राइस हम यह आपको दिखाता हो मुंग पसल कैसे गटाई होती है यह हमारे खेत में काम करने लग चुगे हैं हमारे आने से पहले ही और काफी लोग लग चुके और मुझे लगता आज काफी गटाई हो जाएगी इसको राजस्तानी भशा मिलाओने भी बोलते हैं तो यह मिलाओने कर और काफी मैनित के लोगोंने तो मैं आपको दिखाता हूँ कितनी दूर दे को वहां पर दिख रहे होंगे आपको वहां तक उन्होंने अभी तक मुंग ती गटाई कर लिए मुझे लग रहा आसाम तक काफी हो जाएगी तो आपको दिखाता हूँ में एक बार आदा गंटा हो जगा है यहां तक गटाई कर लिए और अभी में ले जाने वालों उनके लिए पानी और कुछ समान यह देखिए खेट का देश से पानी बगेरा तो मैं भी थोड़े देर में लिए कि लवाष देश से जालों कि अग्यों कि अ चर ने खुड़ेग चाह त से जाना tym कर दो कर लिए है और जल रहा है भी तो देखते हैं जो गाओं में पानी पीने का साधन होता है खेत के अंदर ही क्या भाड़े को भी मेरा जाती है और इसमें से फिर क्या साधन होता है एसे जुगार लगा जाती है प्पने दो मराजा या ये प्राइब नग्या ये जो मराजे ऊपन girl प्राइब著 अन्याय को प्राइब नन्याई ऋड्पन मिली कर Columbia झाल झाल अब भी साथी ग्यारा हम बज चुके हैं और मेरे क्याल से काफी जगे से मुझ के गटाई हो चुके है जो काटने के लिए रहे थे तो वो भी खाना खार रहे थे आपने देखाई है उसके बाद हम वापिस लगेंगे और जो बचे हैं उनकी वापिस काटाई से रुगरेंगे तो इसको राजस्तानी बासा में लाउने भी बोलते हैं एक परकार से देखा जाए तो तो आज टारगेट है करीबन आदे केट से ज्यादा जो यह मुझ के उनकी काटाई करती जाए और फिर अगली जो बाकी है वो कल करेंगे तो चलते हैं फिर आपको दिखाते हैं कैसे गटिंग करते हैं आओ अब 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 बन दो बाच चुके और उनकी फैसल के रचाई पूरी होच चुके अब धच्छों गाफी गजारे और यह देती ही कुछ अलग ही आप दिख रहा होगा फाइनली अब में गर पहुंचुका हूँ और गर पहुंचने के बाद काफी थक गया हूँ काम करते करते हूँ काफी थक गया हूँ तो मुझे भी रेस्ट के जुरूत है अभी फिलाल तो क्या करेंगे देखते हैं क्या होता क्या नहीं पर अभी आएं थोड़े नानू लेते हैं करीबन डाइब चुके हैं भी तो और काम करके काफी ठीक लगा कुछ जाज अधिकत वाली बात नहीं लेकिन ठक चुके हैं काफी क्योंकि सुपर छे बज़े गहते और सुपर पांच बज़े ही उट गहते तो काफी किसान होता है बहुत मैनत करता है आज तो काफी अच्छा लगा चलो मिलते हैं फिर नेक्ट व्लोग में टाटा बाट